नमस्कार, आप देख रहे हैं khabar media. दोस्तों, आपको बता दें कि Sushant Singh Rajput को इस दुनिया से गए हुए लगभग साढ़े सात महीने हो चुके हैं, लेकिन बावजूद इसके Sushant Singh Rajput को इंसाफ नहीं मिला और ऐसा नहीं है कि Sushant Singh Rajput के साथ सब कुछ अभी भी अच्छा हो रहा है। आपके लिए मैं एक ऐसी खबर लेकर के आया हूँ जिसे सुनने के बाद आप कहेंगे कि अब आखिर क्या Sushant Singh Rajput की फैमिली भी खतरे में है। जी हाँ, आपको बता दें कि Sushant Singh Rajput के एक रिश्तेदार हैं, उनके साथ एक बहुत ही भयंकर कांड हुआ है। आप विश्वास नहीं करेंगे कि इनको भी जान से ख़त्म करने की कोशिश की गई थी और इनके ऊपर गोली चलाई गई है। जी हां, आपको बता दें कि पूरी खबर बहुत ध्यान से सुनिएगा, जिसे सुनने के बाद आपको समझ में आ जाएगा कि आखिर Sushant Singh Rajput के साथ अभी भी कुछ भी ठीक नहीं हो रहा है। बॉलीवुड एक्टर Sushant Singh Rajput के साथ हुई घटना की गुत्थी अभी तक अनसुलझी है। इसी बीच एक्टर के रिश्तेदार को लेकर एक बुरी खबर सामने आई है। बिहार के सहरसा जिले में शनिवार को दिन दहाड़े बाइक सवार हथियारबंद बदमाशों ने यमाहा शोरूम के मालिक पर ताबड़तोड़ गोलियां चलाईं, जिसमें शोरूम के मालिक समेत एक कर्मी जख्मी हो गए। शोरूम मालिक राजकुमार सिंह के साथ एक बड़ी घटना, जिसमें इनका पांव पूरी तरह से जख्मी हो गया। इसके साथ ही आपको बता दें कि दूसरे शख्स के कमर के पास एक बड़ी चोट लगी है, जिससे वो भी पूरी तरह से जख्मी है। बता दें कि दूसरे शख्स की हालत काफ़ी गंभीर बताई जा रही है और शायद ऐसी भी जानकारी सामने आई है कि उनका बचना मुश्किल है। और इसके साथ ही इनका नाम राजकुमार सिंह बताया जा रहा है, जो कि दिवंगत एक्टर Sushant Singh Rajput के रिश्तेदार माने जा रहे हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक राजकुमार सिंह का सहरसा और मधेपुर में शोरूम है। शनिवार की सुबह करीब 10 बजे वो अपने सहकर्मी हसन के साथ बाइक पर सवार होकर शोरूम खोलने जा रहे थे। इसी दौरान तीन बाइक सवारों ने उन्हें रास्ते में ही ओवरटेक कर लिया और उनके ऊपर कई तरह की गोलियां चलाईं, जिसके बाद उनकी परेशानियां बढ़ गईं और उनको काफ़ी जख्मी हालत में रोड पर गिरना पड़ा और उसके बाद उनकी परेशानियां लगातार बढ़ती गईं और इनको अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां पर इनकी हालत काफ़ी गंभीर बताई जा रही है। तो ये देखने को मिल रहा है कि जहां Sushant Singh Rajput का इस दुनिया से अचानक से चल जाना, ऐसा लग रहा था कि अब इसके बाद Sushant Singh Rajput के जो दुश्मन हैं वो पूरी तरह से शांत हो गए होंगे और उनको ठंडक मिल गई होगी। लेकिन ये घटना ये दिखा रही है कि अभी भी जो Sushant Singh Rajput के एनिमी हैं वो पूरी तरह से एक्टिव मोड में हैं और वो अभी भी Sushant Singh Rajput की फैमिली के पीछे पड़े हुए हैं। जी हाँ, आपको बता दें कि इस केस में सीबीआई तो निरंतर जांच कर रही है, लेकिन बावजूद इसके Sushant Singh Rajput के साथ जिस तरह की ये बड़ी घटना देखने को मिली है, इसके बाद से हर कोई पूरी तरह से सन्न है और किसी को समझ में नहीं आ रहा कि आखिर Sushant Singh Rajput की फैमिली के पीछे लोग पड़े क्यों हैं। आपको बता दें कि इस केस में बेशक से सीबीआई छानबीन कर रही है, लेकिन सुशांत को अभी तक न्याय नहीं मिला है और वहीं दूसरी तरफ एनसीबी लगातार एक से बढ़कर एक खुलासे कर रही है, जिससे ऐसा लग रहा है कि एनसीबी हर किसी को पकड़ लेगी, लेकिन Sushant Singh Rajput के कातिलों को पकड़ना अभी भी इम्पॉसिबल सा ही लग रहा है, क्योंकि इसको लेकर के कोई अपडेट नहीं आती है और कोई सुराग अभी तक मिला नहीं है जिससे ये पता चल सके कि आखिर Sushant Singh Rajput के साथ हुआ क्या था। सीबीआई इस केस में अगर अपडेट देती भी है तो यही अपडेट निकल कर आता है कि इस केस में अभी कोई बड़ा खुलासा नहीं हो सका, जिसके बाद Sushant Singh Rajput को चाहने वाले फैंस एक बार फिर से निराश हो जाते हैं। और जिस तरह की घटना लगातार Sushant Singh Rajput की फैमिली के साथ हो रही है, इसे देखने के बाद तो ऐसा लगता है कि इनकी फैमिली भी सुरक्षित नहीं है। तो आपका इस बारे में जो कुछ भी आप हमें कमेंट करके बताइएगा कि आखिर वो कौन हो सकता है जिसने इस तरह की घटना को अंजाम दिया। साथ ही इस वीडियो को लाइक करके शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।